jarasandh इस युद्ध के पहले तक अजय था। कर्ण और जरासंध के बीच का ये युद्ध काफी दिनों तक चला था। आइए जानते हैं युद्ध क्यों और कैसे हुआ था। भानुमति जो कि राजा चंद्रवर्मा की पुत्री थी, उनका स्वयंवर का आयोजन था। उनके स्वयंवर में शिशुपाल, जरासंध, रुक्मी, वक्र, कर्ण आदि राजाओं के साथ दुर्योधन भी गया हुआ था। कहते हैं कि जब भानुमति हाथ में माला लेकर अपनी दासियों और अंगरक्षकों के साथ दरबार में आई और एक एक करके सभी राजाओं के पास से गुजरी। थोड़ी देर बाद वह दुर्योधन के सामने से भी गुजरी। दुर्योधन चाहता था कि भानुमति वरमाला उसे पहना दे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। दुर्योधन के सामने से भानुमति आगे आगे बढ़ गई। दुर्योधन बहुत ही क्रोधित हो गया। उसने तुरंत ही भानुमति के हाथ से माला झपटकर खुद ही अपने गले में डाल ली। इस दृश्य को देखकर सभी राजाओं ने तलवारें निकाल ली। ऐसी स्थिति में दुर्योधन ने भानुमति का हाथ पकड़ा और वह उसे महल के बाहर ले जाते हुए सभी योद्धाओं से बोला, कर्ण को परास्त करके मेरे पास आना। उसने सब योद्धाओं को कर्ण से युद्ध करने की चुनौती दी। महारथी कर्ण ने एक एक करके सभी राजाओं को पराजित किया। जरासंध जो कि अजय था, उसने कर्ण को युद्ध के लिए चुनौती दिया। जरासंध से कर्ण का युद्ध काफी दिनों तक चला। काफी दिनों तक युद्ध चलने के पश्चात कर्ण ने जरासंध को पराजित किया। यह जरासंध की पहली हार थी। कर्ण से पराजित होने के बाद जरासंध ने कर्ण को मालिनी राज्य भेंट स्वरूप दिया। उस विजय से कर्ण बहुत लोकप्रिय हुए। मालिनी राज्य के सिंहासन पर बैठने के बाद कर्ण ने एक शपथ ली कि मेरे दरबार से कोई भी व्यक्ति खाली हाथ नहीं जाएगा। और इस तरह भानुमति का विवाह दुर्योधन के साथ हुआ। I hope ये स्टोरी आप लोगों को पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।